इस वीडियो में हम जानने वाले प्रो कबेडी सीजन 11 के लिए कन्फर्म हेट कोचिस के बारे में कौन कौन से फ्रेंचाइजी से प्रो कबेडी के टीम से जिन्होंने अपने हेट कोचिस को कन्फर्म कर लिया सीजन 11 के लिए उनके बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले जहागा तक hit coaches की बात है Coach teams थारे Halажу Nelly, Coach तीमों ने retain भी किया है उनके बारे में बसके बात करेंगे और कौन-कौन ऐसे teams है जिन्गों ने अभी तक announce नहीं किया है उनके बारे भी आगे जाने के सबसे पहले टीम के साथ आज आते है जिनका हिट कोड़ कंफिर्म है वो है यहाँ पे पहले टीम बैंगलियरो बुल्स के जिनकी टीम के कोड़ इस बार भी रंदीर सिंग सरावत से रहने वारे हैं आफिर्ली कंफिर्म हो चुका है एक ऐसे एकलौते कोड़ जो कि season 1 से एक की टीम पर साथ जोड़े है रंदिर सिंग से रावत सर को बुल्स की टीम ने रिटेन कर लिया है as a head coach यहाँ पर पिक्चर सामने देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है coach को रिटेन किया गया कितने बड़िया तरीके से बुल्स ने इनको वो टीम बैंगलूरू बुल्स जान थी चलते दूसरी टीम दबंग देली के साथ तो दबंग देली के नए head coach जोगिन नर्वाल बन चुके है मैं आपको बता दो जोगिन नर्वाल को नया head coach बनाया गया है दबंग देली का last season as a player नहीं as a coach आ चुके थे retirement लेके और assistant coach थे दबंग देली के लेकिन इस बार रामबिट सिंग खोकर सर को release कर दिया गया head coach के post से और अब जोगिन नर्वाल हमें as a head coach नजर आने वाले दबंग देली के लिए अगले season में और यह officially confirm हो चुका picture आप screen पे देख सकते हो जोगिन नर्वाल प्रो कपेटी season 11 में दबंग देली के as a head coach नजर आएंगे और बहुत important होने वाले किस तरीके से youngsters के साथ इंका तालमिल बैठेगा यह बहुत important है और दबंग देली के अब head coach बन चुके assistant coach से एक post और उपर जा चुके और head coach बन चुके season खतम नहीं हुआता तो announcement आगिया क्रिशन कुमार हुड़ा सर नए head coach हो चुके है टेल्गू Titans के और कितने बड़े coach हैं हम सबको पता है दबंग देली के लिए क्या इनका योगदान रहा है उसको बुलाया जा नहीं सकता दबंग देली को final तक ले जाते थे कि इन्होंने coaching छोड़ दिया है लेकि वापस season 11 में Titans नहीं अप्रोच किया है और matches के बाद यह में नजर आ गए थे वहाँ पे वो जब match देख रहते हैं अज़ा स्पेक्टेटर और मुझे लग गया था और यह नए head coach है अगले team पूरेरी पल्टन है जिनके इस बार भी head coach BC Ramesh sir रहने वाले है और यह मैं आपको बढ़ा दू last season की champion से पूरेरी पल्टन की team और जब भी कोई team champion होती है तो वो जादा changes नहीं करती है और उन में से एक team है पूरेरी पल्टन की team जिनके head coach इस बार भी BC Ramesh sir होने वाले जो कि मैं आपको दावा के साथ कह सकता हूँ इस बार भी BC Ramesh sir पूरेरी पल्टन के लिए as a head coach जोड़े रहेंगे तो यह एक बड़ा खबर है और पूरेरी पल्टन ने इनको as a head coach रिटेन कर लिया official announcement जल्दी हो जाएगा इसका कोई बड़ा बात नहीं है और यही as a head coach पूरेरी पल्टन के लिए अगली season नज़र आएंगे चलते अगली team लास season की finalist हरियाना Steelers है जिनके head coach इस बार भी मनपीद सिंग सर रहने वाले ये भी मैं आपको बता दू मनपीद सिंग सर इस बार भी हरियाना Steelers के head coach बने रहेंगे season 9 से हरियाना के साथ आज चुके पहले गुजरात के coach थे और लास season इन्होंने दबंग डेली जैसे हम कहते हैं ना final कैसे गई थी इसलिए हरियाना Steelers की team पहले बार final गई थी मनपीद सिंग सर के coaching में क्या ही performance इनकी team ने दिखाया था और मोहीत जैदी पोगे सारे खिराडियों ने बहुत ही अच्छा production किया और मनपीद सिंग सर इस बार भी यहाँ पे as a head coach नजर आने वाले हरियाना Steelers के लिए ये भी confirm हो चुका है और अभी हरियाना Steelers का जो Academy है सोनी पत के वहाँ भी head coach के रोल में लजर आ चुके अपडेट आया था इसे लिए हरियाना के coach इस बार भी मनपीद सिंग सर सीजन 11 में रहेंगे यूपी उदास पे आये तो जश्वीड सिंग सर इस बार भी head coach होंगे ये भी confirm मैं आपको कहा सकता हूँ लास सीजन ऐसा पहले बार हुआ था कि यूपी उदास के team qualify नहीं होई हो प्ले आपस में ना जा पायो लेकिन जश्वीड सिंग सर इस बार भी head coach होंगे ये कैसे कह सकते है क्योंकि यूपी उदास के एक academy है बीके कबड़ी academy अब वहाँ के भी head coach के रोल पे जश्वीड सिंग सर है और जितना भरोसा यूपी उदास इन पे दिखाती है वो हम सब को पता है और एक season के basis पे ये नहीं कहा जा सकता है कि अच्छे coach नहीं है उनके head coach भी संजीब बालियान सर ही रहने वाले अगले season के लिए ये भी मैं आपको बता दो संजीब बालियान सर के साथ ही जैपुर बिंग पैंटरस आगे जाएगी इनका coaching का जो तरीका है वो हलका सा अलग है ज्यादा calm minded है ज्यादा उतना बोलती है नहीं लेकिन इनका coaching बहुत जबरदस्त है season 9 में पैंटरस को champion मना है last season भी जैपुर की team बहुत अच्छा के लिए थी आगे final तक नहीं जा पाई लेकिन बहुत ही अच्छा overall performance था और संजीब आलियान सर के साथ ही टिक रहेगी जैपुर विंग पैंटरस की team और इस बार भी वही coach रहेंगे season 11 के लिए चलते अगली team गुजराद जैंट के बारे में तो इनके coach राम हैट सिंग सर ही रहेंगे ये भी मैं आपको बता दूँ गुजराद जैंट भी मुझे नहीं रखता है इनके coaching में हमने देखा है कि पटना कितना अच्छा करती थी उमीद है अगली season भी गुजराद के team बहुत ही जड़ा अच्छा करेगी और head coach भी यही रहेंगे ऐसा मुझे लगता है और आम हैट सिंग सरी ऐसा head coach नजरा सकते आपको अगली team और आकली team पटना पाईरेट से जिनके head coach नरिंदर रेडू सर रहने वाले last season head coach में changes किया गया था रवी शेटी के जगा नरिंदर रेडू को लाया season 10 के head coach के रोल में और हमें ऐसा लग रहा था पटना अच्छा नहीं कर पाएगा लेकिन इन्होंने जिस तरीके का जो starting seven बनाया था नए talents संधीप हो गए सुधाकर M हो गए अंकी जागलांग क्रिसन धूल जैसे players को मौके दिये और उसके बाद नीरच कुमार की जा मयूर कदम को विलाया फिर वो भी चले और पटना की team play-offs गई थी अगर आपको पता होगा season 10 अभी खतम हुआ है मार्च में पटना की team play-offs गई थी लास्ट में एक वो जो गलती हुआ था उस match में वर्णा आगे भी जा सकती थी लेकिन बहुत ही अच्छा इनका coaching रहा था पटना पाइलेट्स के लिए जिस तरीके से ने guide किया players को तो यह यह हाँ पर confirmed head coaches है इसमें से तीन टीम बेंगॉल वार्यर्स यूबॉमबा और तमिल थालाइवास इन तीनों के बारे में अभी तक कोई ऐसा update नहीं आया है जहां तक लगते है तमिल थालाइवास का तो मैं आपको कहा दू असन कुमार सर head coach नहीं रहने वाले official news है एक नया head coach के सा जाएगी तमिल थालाइवास की टीम यूबॉमबा और बेंगॉल वार्यर्स भी कुछ changes कर सकती है head coaches में क्योंकि यूबॉमबा की CEO है सुहिल चांडोक सर वो चाहेंगे कोई अच्छा coach लाए वैसे अली रेजा सर भी अच्छा है गुलम रेजा सर भी काफी अच्छे coach है लेकिन देखते हैं क्या changes कर सकती है यूबॉमबा की टीम या नहीं और बेंगॉल वार्यर्स की जहां तक बात है हो सकता है कि बासकरन सर कि कोई और coach को ले अगर असन कुमार सर ने कोई reason से छोड़ा है तामिल थालाइवास को अगर वो available है तो बिलकुल बेंगॉल या नेक्स्ट वीडियो में कुछ और important topics के साथ रोकवडी के तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और डिस्क्रिप्सर में टेलीग्राम रुपका लिंक है जोइन कीजिए ताकि आपको हर कवडीक अब्डेट मिल सकते हैं